गुट मॉर्णिंग श्टूरेंट्स वेलकम बेक टू हिंदी क्लास प्रीविएस वीडियो में हम पढ़ रहे थे नदी और लता नदी और लता क्या है कमी था नदी के किनारे लता मतलब फूलों की बेल थी वो नदी को फूलों से महकाती रहती थी और उस बेल पर पक्षी आते थे और गाना सुनाते थे जो अकेली नदी थी वो उसका मन बहलाते रहती थे लेकिन एक दिन क्या हुआ भयंकर बारिश आई पहले तो दोनों साथ साथ रहती थी नदी और लता नदी भी लता को की गर्मी में शीतलता थंडाई देती थी दोनों हमेशा मित्रता से रहती थी लेकिन एक दिन क्या हुआ अचानक से बारिश आई बारिश आई तो लता को अपने आप में एंकार हो गया अवास को आगे हम कंटीनी रहती है उस नदिया इस नदिया ने सीमा तोड़ी दीन लता को मसल दिया उसके पत्तों को फूलों को नदियों ने था निगल लिए वारिश आई तो नदियों ने अपनी सीमा पोड़ दियो दें अ उसके पत्तोर फूलों को अपने अंदर पानी के अंदर उसको ले गई भाग के मतलर टमरी ज्वैंट पूल सब रएकों के लिता नेरीया act कानी नोम सब्सक्राइब कें अंध्ल pineal पजसे बड़ी लिए एक ह्राइब 25 मांने dues हम proud पर नहीं थे वर्षा का सब सलीड भाजब तूटा घमन अधिया का जगी नमरिता फिर उसमें पर वहां नहीं थी सखी लटा जब वर्षा का जल भेह कर चला गया तो नदी का जो घमन था वो तूट गया और उसके अंदर फिर से विनमरिता जागे लेकिन जब आप नहीं लका ख़े लकेर दें मियाम फिनारी जाहरे लकुलोब नहीं लोगतीम के लिए सजा धाय'M कर रहा सजा हुआ था तड़ जो पहले आज वही सुनसान हुआ भर घमंड में उसे नदिया ने लता सक्षी को बहा दिया जो पेले जो तटर नदी का तटर पेले सजा रेता था वाज अब बिल्कुल सुन्सान हो गया है और नदी के घमण ने लता सकी को मतलब उसकी जो सहेली थी लता बेल उसको बहा दिया था एहर एहर कर नदीया रोती सकी नहीं पर मिल पाती अपनी ही कवर्टूतो परवाद राद दिवसे पश्टा थी अब क्या था हाई हाई करके नदी रो रही थी लेकिन उसको उसकी सहेली नहीं मिली थी और उसको अपने द्वारा करे हुए पर पश्टावा हो रहा था और वो राज दिन बार बार पश्टा रही थी थेंक्यू अबर गुड़ डेग